अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं हैप्पी होम की पैकेट वाली Rasmalai से Rasmalai बनाने वाली हूँ। वैसे तो पैकेट के पीछे पूरे डायरेक्शंस अच्छे से लिखे होते हैं, बट Rasmalai बनाना थोड़ा सा ट्रिकी है, स्पेशली बिगिनर्स के लिए। तो मैंने सोचा क्यों ना आज के वीडियो में डिटेल से इसकी recipe शेयर किया जाए with all the tips and tricks. So चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक लीटर दूध लिया है, उसमें वन कप वाटर ऐड करेंगे। फिर मैंने दो इलायचियाँ ऐड की हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। फिर हाफ़ कप शुगर ऐड करेंगे। शुगर की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर हमें दूध में बॉयल आने देना है। जब दूध में बॉयल आ जाए तो हम उसे लो फ्लेम पर कुक करेंगे जब तक हम अपना डो तैयार करेंगे। सो डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर पूरा पैकेट ऐड कर लिया है Rasmalai का। और उसी के साथ ही हम फाइव टी स्पून ऑयल ऐड करेंगे और थोड़ा सा उसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर हमें ग्रेजुअली इसमें एग ऐड करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में पहले मैंने फोर टेबल स्पून ऐड किया है। एक बात का हमेशा से ख्याल रखें कि आपको अंडा एकदम से इसमें नहीं ऐड करना, क्योंकि उससे आपका डो स्टिकी भी हो सकता है। लेकिन अगर आपको अपना डो ड्राई लगे तो आप इसमें एक और टेबल स्पून एग का मिक्सचर ऐड कर सकते हैं। सो हम इस डो को अच्छे से गूंद लेंगे। ना ये ज़्यादा स्टिकी होना चाहिए, ना ये ज़्यादा ड्राई होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मुझे अपना डो थोड़ा सा ड्राई लगा, तो इसलिए मैंने एक और टेबल स्पून एग का मिक्सचर इसमें ऐड कर लिया था। फिर इसे अच्छे से गूंद लेंगे और हमारा Soft सा डो तैयार है। अब हम हाथों को थोड़ा ऑयल से ग्रीस करके इनके बॉल्स बना लेंगे, बट मेक श्योर कि हमें बॉल्स में बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं चाहिए। अब ऐसे ही हम सारे बॉल्स को तैयार कर लेंगे। अब वो आप पर डिपेंड करता है कि आपको अपनी Rasmalai के बॉल्स का शेप कैसे देना है। मैंने राउंड किया है, तो आप ओवल भी कर सकते हैं। सो जब सारे बॉल्स बन जाए हम इन्हें डायरेक्टली दूध में शामिल करेंगे। और आपको ये बात का भी ध्यान रखना है कि हमें इन्हें दूध में डायरेक्टली शामिल करना है, इन्हें ज़्यादा देर के लिए बाहर नहीं रखना क्योंकि ये ड्राई हो जाएंगे। और जब हम इन्हें दूध में शामिल करेंगे तो हमें ये भी ख्याल रखना है कि हमें एक दो मिनट के लिए इन्हें चमचे से बिल्कुल भी नहीं हिलाना, क्योंकि इस टाइम बहुत Soft होती है, इनका टूटने का बहुत चांसेस होता है। तो जब सारे बॉल्स को हम ऐड कर लेंगे तो एक मिनट के लिए हमें इन्हें हाई फ्लेम पर कुक करना है। फिर हम फ्लेम को मीडियम करेंगे और जेंटली चमचे की हेल्प से इन्हें थोड़ा सा फ्लिप करते जाएंगे ताकि दोनों साइड से अच्छे से कुक हो। लेकिन आपको ख्याल रखना है बिल्कुल हल्के हाथ से आपने चमचा हिलाना है। फिर ऐसे ही मज़ीद दस मिनट के लिए हमें इन्हें अच्छे से कुक करना है मीडियम फ्लेम पे। और माशाल्लाह एग्जैक्टली दस मिनट में मेरे मज़ेदार से Rasmalai तैयार हो गए थे। तो आपको टाइम का भी अच्छे से ख्याल रखना है, हमें इन्हें दस मिनट से ज़्यादा कुक नहीं करना। कभी कभी हम पंद्रह बीस मिनट तक इन्हें कुक करते हैं, इसी वजह से भी ये टूटने लग जाते हैं। सो देखा आपने, कुछ ही tips and tricks फॉलो करते हुए हमने ये मज़ेदार से Rasmalai बनकर तैयार कर लिए हैं।
ये माशाल्लाह इतने मज़ेदार और जूसी बनकर तैयार हुए थे और देखा आपने इनका शेप भी अभी तक मेंटेन है। तो बस आपने भी यही tips and tricks फॉलो करने हैं और घर में बैठकर ही कम टाइम में हम मज़ेदार से Rasmalai बनाकर तैयार कर सकते हैं। सो अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को Subscribe करें। मिलती हूँ अगली recipe में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।